नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके ही अपने चैनल EDU4YOU में। मेरा नाम है आशीष चौरसिया और दोस्तों आज हम यहाँ पे बहुत फास्ट तरीके से कुछ क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं, जो ऐसे क्वेश्चन जो कहीं ना कहीं एग्जामिनेशन में क्या होते हैं, बन सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन, कौन सी अवस्था को हम गोल्डन एज के नाम से जानते हैं? तो दोस्तों किशोर अवस्था को गोल्डन एज के नाम से जानते हैं, ये बिल्कुल आप लोग याद कर लीजिए। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, वैज्ञानिक दृष्टि से बालकों की मनोवैज्ञानिक का अध्ययन किस शाखा में किया जाता है? तो दोस्तों वो किया जाता है बाल मनोवैज्ञानिक में। किसमें किया जाता है दोस्तों? बाल मनोवैज्ञानिक में किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर, बाल्य अवस्था कब से कब तक होती है? तो दोस्तों 6 से 12 वर्ष तक क्या होती है, बाल्य अवस्था होती है। आप सभी लोग इस बात को जानते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस अवस्था में बालक अनुकरण के द्वारा विशेष रूप से सीखता है? तो दोस्तों वो होती है आपकी शैशवावस्था। दोस्तों अनुकरण के द्वारा मतलब क्या होता है? अनुकरण यानी दूसरों को आप देखकर उनकी नकल करके सीखते हैं, तो उसे ऐसी अवस्था जो होती है वो शैशवावस्था होती है। नोट डाउन आप इसे कर सकते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे, बाल्य अवस्था में बच्चों को पढ़ने की विधि किस पर आधारित होनी चाहिए? तो दोस्तों बाल्य अवस्था में जो पढ़ाई करने की जो विधि होती है ये किस में होना चाहिए? खेलों पर आधारित होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विकास की दूसरी अवस्था कौन सी है? तो दोस्तों वो है आपकी विकास की शैशवावस्था, दूसरी अवस्था। यहाँ पर देखिए पहली विकास की जो अवस्था होती है वो गर्भ अवस्था होती है, दूसरी जो होती है शैशवावस्था होती है। इस तरह ना आपकी चार विकास की अवस्थाएं हो जाएगी अगर आप देखते हैं दोस्तों। तो शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल किसने कहा हुआ है? तो दोस्तों ये कहा हुआ है वैलेंटाइन ने। किसने कहा हुआ है? वैलेंटाइन ने कहा हुआ है। एकदम आप याद रखें दोस्तों इसे। बाल्य अवस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल किसने कहा है दोस्तों? तो ये किसने कहा हुआ है? रॉस ने कहा हुआ है बाल्य अवस्था को मिथ्या परिपक्वता का काल। दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है, बेसिक शिक्षा अधिनियम कब बना था? तो दोस्तों ये 1972 में बना हुआ था। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद का गठन कब किया गया था? तो ये किया गया था दोस्तों 25 जुलाई 1972 को। कितने वर्ष के बाद दोस्तों पाठ्यक्रम में परिवर्तन आता है? जो बच्चों का पाठ्यक्रम होता है, सिलेबस होता है, उसमें लगभग कितने वर्षों के बाद परिवर्तन आता है? तो लगभग 5 वर्षों के बाद ये परिवर्तन आता है। महात्मा गांधी ने बुनियादी या शिक्षा या मैं कहूँ बेसिक शिक्षा प्रस्ताव कब पारित किया हुआ था? तो ये 1937 को ये पारित किया गया था। आप नोट डाउन कर सकते हैं दोस्तों। आपने इसके बारे में बहुत सुना होगा। ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना क्या थी? तो दोस्तों ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो था ये प्राथमिक स्तर के सभी बच्चों के लिए एक शिक्षा में एक रूपता होनी चाहिए। और दूसरी हम बात करें विद्यालयों में न्यूनतम आवश्यकता और जो सुविधाएं हैं वो सारी सुविधाएं विद्यालय में उपलब्ध कराना, ये ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड योजना का क्या था, उद्देश्य था। आगे चलेंगे दोस्तों, यहाँ पर उपरोक्त योजना कब शुरू की गई थी? तो ये योजना 1987 में की गई थी। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, पोषाहार वितरण योजना कब शुरू की गई थी? तो ये 15 अगस्त 1995 को ये शुरू की गई थी। दोस्तों आपने सुना होगा डीपीईपी मतलब जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम कब शुरू किया गया था? तो ये 1993 के और 1994 के आसपास प्रारंभ किया गया था। दोस्तों सर्व शिक्षा यो, योजना कब लागू की गई थी? तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अगला क्वेश्चन जो आ जाता है दोस्तों यहाँ पर, बच्चों को पढ़ाई आरंभ करने की एक आदर्श आयु क्या मानी जाती है? तो दोस्तों वो मानी जाती है छः वर्ष की आयु जो होती है एक आदर्श आयु मानी जाती है। आगे चलेंगे, तीन से पाँच वर्ष की आयु में बालक को किस प्रकार की शिक्षा प्रदान करनी चाहिए? तो दोस्तों तीन से जो पाँच वर्ष की आयु होती है यहाँ पर बालक को अनौपचारिक शिक्षा देनी चाहिए, अर्थात आपके घर से आपके माता पिता आदि से उसे शिक्षा प्राप्त होनी चाहिए। खेल रचनात्मक एवं सृजनात्मक क्रियाओं का योग है, ये किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है? तो दोस्तों ये नन ने कहा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस विधि के द्वारा बच्चों को आसानी से समझाकर पढ़ाया जा सकता है? तो दोस्तों वो होती है आगमन विधि। आगे चलेंगे, विद्यालयों में खेलते हुए बच्चों में क्या पाया गया है? तो दोस्तों जब बच्चा विद्यालय में खेलता है तो वो सक्रियता उनके अंतर्गत पाई गई है। दोस्तों खेल का सर्वश्रेष्ठ योगदान किस अनुशासन में सहयोग करता है? तो दोस्तों वो करता है आत्म अनुशासन में। आगे चलेंगे, शिशु के मस्तिष्क को कोरी स्लेट किसने कहा है? तो दोस्तों रूसो ने ये कहा हुआ है। कितने बच्चे तीव्र बुद्धि वाले होते हैं? तो लगभग जो होते हैं दोस्तों 16% बच्चे जो होते हैं ये कैसे होते हैं? आपके तीव्र बुद्धि वाले बालक होते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर वीडियो आपने पूरा देखा है तो thank you so much for watching this video. रात 9 बजे आप किसी भी TET या CTET की तैयारी के लिए हमसे जुड़ सकते हैं। Thank you so much.